सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि मैं अर्थशास्त्र का एक सीरीज लेकर चल रहा हूं, जिसमें कि हर एक चैप्टर का क्वेश्चन किया जाएगा। तो चैप्टर को बढ़ाते हुए मैं एक नया चैप्टर आप सभी के लिए लेकर सामने आया हूं, जिसका नाम है वैश्वीकरण। इस चैप्टर से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा जो कि आपके एग्जाम में पूछने वाला है, सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो वीडियो का आप अंत तक देखिएगा। तो चैप्टर नंबर 6 है। अगर आपने चैप्टर नंबर 1 से 5 तक नहीं देखा है तो चैनल के प्ले लिस्ट या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, जाकर आप देख लेके। तो जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराता हूं तो ये सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप जाकर देख ले। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि Board Exam से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है आप प्ले लिस्ट में देख ले, मैं हर वीडियो बनाकर आप सभी के लिए लेकर आता हूँ। तो आप चैनल पर बने रहे और बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन की तरफ। तो इसका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यह है कि वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं। द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. अगर आप इसका आंसर करना चाहते हैं तो वीडियो को रोक सकते हैं और रोक कर इसका आंसर कमेंट में दे सकते हैं। जैसे क्वेश्चन का आंसर देने से यह होगा कि आप सबका क्वेश्चन और आंसर कभी नहीं भूल पाएंगे और इसका आंसर आप सभी के लिए हमेशा हमेशा के लिए याद रहेगा। तो क्वेश्चन यह है कि वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं, तो इसके राइट आंसर क्या होगा, तो आप सभी को सी नंबर ऑप्शन याद रखना है। वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं, तो 5 है। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर देखते हैं इसके अगले क्वेश्चन को। तो इसका अगला क्वेश्चन यह है कि भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब हुई। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह भी है और क्वेश्चन यह कर रहा है कि भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की गई। तो इसका चार विकल्प दिया गया, मगर इसमें से आप सभी को राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा की गई थी। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अगर प्रश्न पूछ दे कि भारत में नई आर्थिक नीति कब घोषणा की गई और चार विकल्प दे तो आप सभी को उन्नीस सौ इक्यानवे इस पर टिक मारना है। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट, राइट आंसर है। फिर इसका अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसका अगला क्वेश्चन यह है कि नई आर्थिक नीति में कितने सम्मिलित किया गया था। नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया। यहाँ प्रश्न यह है कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया था। आपके पास चार विकल्प इसका भी दिया गया है, मगर इसमें से आप सभी को राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। इसका उपयुक्त सभी यानी उदासीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, ये तीनों को सम्मिलित किया गया नई आर्थिक नीति में, इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। अगर पूछ दे क्वेश्चन कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया तो इसका तीनों राइट आंसर है। अगर इसमें देखे कि उपयुक्त सभी तो इस पर टिक मारना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि सरकार की नवीन आर्थिक नीति का अंग है। तो सरकार की नवीन आर्थिक नीति का अंग यहाँ पर पूछ रहा है, तो कौन सा है, तो इसका राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन इसका भी याद रखना है। सरकार की नवीन आर्थिक नीति का अंग कौन है, तो इसका भी राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। इनमें से सभी यानी उदासीनीकरण, बी में दिया है निजीकरण और सी में दिया वैश्वीकरण, यानी ये भी सरकार के नवीन आर्थिक नीति का अंग है तीनों, तो इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसके अगले क्वेश्चन को देखते हैं। इसका अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ इसका इसका संक्षिप्त नेम है डब्ल्यू टी ओ और इसका फुल फॉर्म होगा विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी। इसका भी चार विकल्प दिया गया है और इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना, उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यू टी ओ यानी विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। अगर क्वेश्चन पूछे विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई तो आप सभी को बेझक आंसर लगाना है उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। फिर इसका अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसका अगला क्वेश्चन यह है कि निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है। निम्नलिखित में यहाँ पर बहुराष्ट्रीय इस तरह होगा, निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप सभी को डी नंबर ऑप्शन इसका भी आंसर याद रखना है। इनमें से सभी, ये सभी बहुराष्ट्रीय कंपनी है। फोर्ड मोटर्स, कोको कोला और सैमसंग, ये तीनों बहुराष्ट्रीय कंपनी है। अगर एक देता तो इसको एक नंबर का ऑप्शन टिक मारते हैं, मगर यह तीनों बहुराष्ट्रीय कंपनी है इसलिए इनमें से सभी, इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। इस तरह आप सभी को देख लेना है, कंफ्यूज नहीं होना है। एग्जाम बोर्ड में, बोर्ड के एग्जाम में आप सभी को कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ लेना है, उसके बाद ऑप्शन को देख लेना है और उसके बाद टिक मारना है, क्योंकि आप सभी का ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन आप सभी का नंबर ज़्यादा करता है। किसी भी सब्जेक्ट में नंबर ज़्यादा लाने के लिए आप सभी का ऑब्जेक्टिव पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान रहना चाहिए। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि देश की कितना प्रतिशत जनसंख्या मूलभूत सुविधाओं, यहाँ पर हमारी टीम के मेंबर के तरफ से क्वेश्चन टाइप करते हुए कुछ छूट गया, यहाँ पर होगा से वंचित है, यहाँ पर होगा से वंचित है। यानी यानी प्रश्न यह हो रहा है कि देश की जनसंख्या सॉरी देश की कितना प्रतिशत जनसंख्या मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, यहाँ पर वंचित छूट गया है तो कितना प्रतिशत जनसंख्या जो मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना, पचासी प्रतिशत जनसंख्या जो कि मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। अगर प्रश्न पूछे कि देश के कितने प्रतिशत जनसंख्या मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है, आपको टिक लगाना है पचासी प्रतिशत जो जनसंख्या है मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसका अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन भारतीय बहुमूल्य कंपनी है, तो यानी कंपनी चार दिया गया और पूछ रहा है कि इनमें से कौन बहुमूल्य कंपनी है, तो इसका राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। डाबर है, जो डाबर का प्रोडक्ट आता है, यह बहुमूल्य कंपनी है भारतीय, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि किस अर्थशास्त्री ने उदार आर्थिक नीति का, यानी उदार आर्थिक नीति है, इसका समर्थक किया था, तो किस अर्थशास्त्री ने उदार आर्थिक नीति का समर्थक किया था, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप सभी को बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। अगर यह प्रश्न में दिखे तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन मारना है, एडम स्मिथ। यानी किस अर्थशास्त्री ने उदार आर्थिक नीति का समर्थन किया था, तो एडम स्मिथ, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसका अगला क्वेश्चन यह है कि हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बन गया है, तो हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बना है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप सभी को ए नंबर ऑप्शन याद रखना, बेंगलुरु है जहां पर सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बनाया गया है। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अगर प्रश्न पूछे कि हमारे देश में कौन सा शहर है जो सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र बना हुआ है, तो आप सबको बेझक आंसर मारना है बेंगलुरु पर। जहां भी ऑप्शन दिखे बेंगलुरु, ए नंबर पर ऑप्शन पे दिखे तो ए नंबर पर टिक मारना है, या सी नंबर पर भी दिखे तो सी नंबर पर टिक मारना है, मगर बेंगलुरु ही इसका राइट आंसर है, इसलिए इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को याद कर लेना है। तो आपको बता दें कि इस चैप्टर से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सके, जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सके मैं इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूँ। ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो आपके Board Exam में पूछने वाला है और मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किया हूँ। तो जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आप सभी को बता दे रहे हैं कि जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इस वीडियो में हमने कवर कर लिया है। और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए और इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और यह क्वेश्चन पिछले चैप्टर का क्वेश्चन है, अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से आप जा जाकर देख सकते हैं। तो प्रश्न यह है कि कौन सी सेवा गैर सरकारी है, तो कौन सी सेवा गैर सरकारी है, तो आपके पास चार विकल्प दिया गया और इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और जैसे कि ए में दिया है कि वित्त सेवा, बी में दिया है सैन्य सेवा और सी में दिया मॉल सेवा और डी में दिया है रेल सेवा। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और आपको कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप वीडियो में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।